जय हिंद, आपके अपने चैनल New Study 24 के ब्रह्मास्त्र सीरीज का जो टेस्ट नंबर 32 था, जो कि था Cell कोशिका से संबंधित था टॉपिक। इस टॉपिक का जो है हम एक्सप्लेनेशन वीडियो लेके आए हैं। तो ज़्यादा ना देर करते हुए चलते हैं आज के फर्स्ट Question पर। देखिए आज का फर्स्ट Question था डीएनए की खोज जो है किसने की, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा डी हो जाएगा, फ्रेडरिक मिस्चर। किसने? तो फ्रेडरिक मिस्चर। देखिए अगर पूछ दे कि डीएनए के क्रियात्मक इकाई को क्या कहा जाता है, तो आपको आंसर क्या देना है? डीएनए के क्रियात्मक इकाई को जो है जीन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? जीन कहा जाता है, या फिर इसे जो है अनुवांशिक पदार्थ भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तो अनुवांशिक पदार्थ, जीन या आप जो है उसे अनुवांशिक पदार्थ कर सकते हैं। अगर वहीं पर जो है Question बोल दे कि डीएनए का पूरा नाम क्या है, देखिए ये जो इंपॉर्टेंट है डीएनए का पूरा नाम, तो देखिए डीएनए का पूरा नाम जो है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड होगा। क्या होगा? Deoxyribonucleic acid. अगर वहीं पर पूछ दे कि कोशिका में इसकी संख्या कितनी होती है, डीएनए की संख्या, तो देखिए आपको याद रखना है 46 होती है। अगर वहीं आपको जोड़ा में पूछ दे कि कितने जोड़े में रहती है, तो जो है यहाँ पर आपको आंसर देना है, क्या देना है? 23 यानी 23 देना है। इसके अलावा अगर बात करें तो केंद्रक, माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट में भी जो है डीएनए पाया जाता है। कहाँ कहाँ पर पाया जाता है? तो केंद्रक में तो पाया ही जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया में भी पाया जाता है और क्लोरोप्लास्ट में भी जो है पाया जाता है। इसके अलावा जो है यूकैरियोटिक जीव का जो जीन होता है वह भी जो है डीएनए का ही बना होता है। तो आपको इतना चीज़ जो है याद रखना है। और इसके अलावा जो है कुछ Question जो कभी-कभी पूछ देते हैं पुरस्कार से संबंधित, तो देखिए डीएनए की द्विकुंडलित संरचना जो है जेम्स वाटसन और फ्रांसिस क्रिक ने प्रस्तुत की थी। तो Question पूछ देगा कि किस वैज्ञानिक को डीएनए कुंडलित संरचना के लिए जो है नोबेल का पुरस्कार दिया था, तो आपको यह भी याद रखना है किसको, तो जेम्स वाटसन और फ्रांसिस क्रिक को। अब देखिए दूसरा Question था हरगोविंद खुराना को किस आविष्कार के लिए जो है सम्मानित किया गया, तो किस आविष्कार के लिए इसे जो सम्मानित किया गया था, तो इसका आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा, जीन के संश्लेषण के लिए। देखिए आरएनए जो है तीन प्रकार का होता है। कितने प्रकार का? तो आरएनए जो है तीन प्रकार का होता है। एक होता है मैसेंजर आरएनए और दूसरा होता है राइबोसोमल आरएनए और तीसरा क्या होता है तो ट्रांसफर आरएनए। तो इसमें जो मैसेंजर आरएनए जो है इसका क्या काम है, तो इसका काम है ये जो सूचना को क्या करता है, डीएनए से जो है प्रोटीन संश्लेषण स्थान तक भेजता है। कहाँ पर? तो ये जो है मैसेंजर आरएनए जो है डीएनए से जो है प्रोटीन संश्लेषण स्थान तक जो है सूचना को भेजता है। वहीं अगर बात करें राइबोसोमल आरएनए को, तो यह जो है राइबोसोम के जो है संरचनात्मक संगठन में क्या करता है, यह जो है सहायक होता है। और अगर यहीं पर अगर बात करें ट्रांसफर आरएनए की, तो यह जो है अमीनो अम्ल को क्या करता है, प्रोटीन तक जो है लाता है। और इसी ट्रांसफर आरएनए की खोज जो है किसने की थी, तो हरगोविंद खुराना ने किया था। किसने? तो हरगोविंद खुराना का। तो आपको याद रखना है कि हरगोविंद खुराना जो किसकी खोज की थी, तो ट्रांसफर आरएनए की खोज की थी। और इसके लिए इसे जो नोबेल पुरस्कार भी मिला था। अगर पूछे तो कब मिला था, तो आपको याद रखना उन्नीस ईस्वी में। तो इसे जो है संयुक्त रूप से मिला था, तो उसका भी आपको याद रखना है। नीरनबर्ग तथा रॉबर्ट हेलो, नीरनबर्ग तथा रॉबर्ट होले के साथ जो है इसे जो है यह जो है पुरस्कार मिला था। और अगर पूछ दे कि यह जो आरएनए की जो खोज की थी हरगोविंद खुराना, वो जो कहाँ पर किया था, तो आपको यह भी याद रखना है कहाँ पर, तो प्रयोगशाला में। तो देखिए इसी से रिलेटेड जो है तीसरा Question है, प्रयोगशाला में सर्वप्रथम डीएनए का खोज किसने किया था, तो किसने किया था, तो आपको ये वही बात है, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, खुराना ने। अब देखिए चौथा Question है, डीएनए को किसने जो अंतःपात्र में बनाया, तो डीएनए को किसने जो अंतःपात्र में बनाया था, तो इसका आंसर हो जाएगा आर्थर कोर्नबर्ग जो है अंतःपात्र में जो है इसे जो है बनाया था। अब देखिए पांचवा Question है, कोशिका का शक्ति स्रोत होता है। बोल रहा है कि कौन जो है कोशिका का जो है शक्ति स्रोत है, शक्ति मतलब क्या, तो पावर, पावर या एनर्जी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा, माइटोकॉन्ड्रिया। तो क्यों, तो देखिए इसलिए इसे कहा जाता है क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया क्या करता है, ऊर्जा जो है उत्पन्न करता है। और अगर बात कर दे कितना ऊर्जा, तो देखिए 36 एटीपी अणु जो कि ग्लूकोज अणु के टूटने से जो है बन जाता है। क्या होता है, तो ग्लूकोज अणु के टूटने से जो कितना बन जाता है, तो 36 एटीपी जो है ऊर्जा जो है बन जाता है। वहीं अगर बात कर दे माइटोकॉन्ड्रिया में जो कितना बनता है, तो 34 एटीपी जो है माइटोकॉन्ड्रिया में ही बन जाता है। इस 36 एटीपी में 34 जो है एटीपी माइटोकॉन्ड्रिया में ही जो है बन जाता है। और इसी कारण जो है इसे क्या कहा जाता है, तो ऊर्जा गृह के नाम से भी जाना जाता है। तो आपको जब भी Question पूछ दे कि किसे जो है कोशिका का ऊर्जा घर कहा जाता है, तो आपको यह भी याद रखना है माइटोकॉन्ड्रिया को। अब देखिए छठा Question है, जीव कोशिकाओं में अनुवांशिक लक्षणों के नियंत्रण में निम्नलिखित में से कौन सा उत्तरदायी। बोल रहा है कि जीव कोशिकाओं का जो आनुवांशिक जो लक्षण है उसको कौन नियंत्रित कर रहा है, तो इस, इसको कौन नियंत्रित करता है, तो डीएनए करता है। अगर आप डीएनए की बात करें तो देखिए डीएनए कोशिका के अंदर जो है संपन्न होने वाले सभी उपापचयी तथा रासायनिक क्रियाओं का नियंत्रण क्या करता है, तो डीएनए करता है। जितना भी होता है जीव कोशिका में उन सभी का नियंत्रण डीएनए करता है। उसके विकास का और परिपक्व को भी जो है वही जो है डीएनए ही जो है निर्धारित करता है। तो इतना चीज़ जो आपको जो याद रखना है। अब देखिए सातवां Question है, निम्नलिखित में से किसकी कोशिका में कोई एंजाइम नहीं होता है। तो देखिए वैसे तो सभी में जो है एंजाइम कुछ न कुछ होता है, लाइकेन में भी होता है, जीवाणु में भी होता है और विषाणु में भी होता है और शैवाल में भी होता है। लेकिन जो है इसे जो है BPSC जो है गलत कर दिया है। एक बार जो है ये BPSC में Question पूछा गया था, BPSC का ये जो है Question ये पैंसठवीं BPSC का है, तो BPSC ने इसे जो है इसका आंसर जो है विषाणु माना है, वायरस को माना है। तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा। ये आठवां Question है कि सौर ऊर्जा एटीपी में बदलती है। बोल रहा है कि सौर ऊर्जा जो है किसमें जो है एटीपी में बदल जाती है, तो क्लोरोप्लास्ट में जो है या जो एटीपी में जो है बदल जाती है। सौर ऊर्जा की बात कर रहा है, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो बी हो जाएगा। अब देखिए नौवां Question है, निम्न में से क्या सजीवों के लक्षण है? बोल रहा है कि निम्न में से क्या सजीव के लक्षण है। पहला ऑप्शन दिया हुआ है जीव द्रव, दूसरा दिया है कोशिकीय संरचना, तीसरा दिया उपापचय और चौथा दिया हुआ प्रजनन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सभी जो है जीव द्रव, कोशिकीय संरचना, उपापचय और प्रजनन सभी जो है किसके लक्षण है? तो सजीवों का जो है लक्षण है, सभी में ये सब होता है सजीव में, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, उपयुक्त सभी। निम्न में से किसे जो है डिक्टियोसोम कहा जाता है? क्या कहा जाता है? डिक्टियोसोम। तो किसे कहा जाता है? तो गोल्जी उपकरण को जो है डिक्टियोसोम के नाम से भी जो है जाना जाता है। तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। अब ग्यारहवां Question है, मानव शरीर की कोशिकाओं में पाए जाने वाले गुणसूत्र जोड़ी की संख्या कितनी होती है? तो हम देखिए अभी थोड़ा देर पहले बताए थे कि क्रोमोजोम में जो है कितने गुणसूत्र रहता है, तो छियालीस रहता है। अगर इसको जो है जोड़े में बात करें तो तेईस जोड़ा होता है, ट्वेंटी थ्री पेयर्स होता है। तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा ट्वेंटी थ्री हो जाएगा। क्यों? तो यहाँ पर जो गुणसूत्र का जो है क्रोमोजोम पेयर में बात किया है, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? ट्वेंटी थ्री हो जाएगा। अब देखिए बारहवां नंबर का Question है, वही बात Question जो अभी था कि साधारण मानव में गुणसूत्र होते हैं कितने, तो कितना होता है? तो अभी तुरंत हम बताएं कि अगर जोड़े की बात करें तो कितना होगा? तेईस होगा। अगर जोड़े नहीं रहे तो कितना हो जाएगा? छियालीस हो, हो जाएगा, टोटल हो जाएगा। तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। देखिए अगर वहाँ पर बात कर देगी गुणसूत्र के आधे भाग को क्या कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है? तो गुणसूत्र के आधे भाग का जो है क्रोमेटिड कहा जाता है। क्या कहा जाता है? क्रोमेटिड कहा जाता है। और गुणसूत्र की अगर बात करें तो गुणसूत्र जो है अनुवांशिक सूचना को क्या करता है? एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक ले जाने के लिए उत्तरदायी होता है। तो आपको यह भी याद रखना है, अगर पूछ दे कि कौन जो है अनुवांशिक सूचनाओं को चाहे अनुवांशिक गुणों को जो है एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ट्रांसफ़र कर देता है, तो कौन ट्रांसफ़र करता है? तो गुणसूत्र कर देता है। तो इसलिए आपको यह भी ये आंसर याद रखना है। अगर आपको यहाँ पर Question बना दे कि मानव शरीर में जो कितने जोड़ा जो है सेक्स क्रोमोजोम होता है, यानी सेक्स गुणसूत्र होता है, तो देखिए आपको आंसर देना है कितना, तो एक जोड़ा यानी कि दो होता है, एक होता है एक्स होता है और एक होता है वाई होता है। क्यों? तो देखिए आप पढ़े थे कि टोटल कितना होता है, ट्वेंटी थ्री पेयर्स होता है, तो उसमें जो है ट्वेंटी टू पेयर्स कौन सा गुणसूत्र होता है, तो ऑटोसोम्स नामक जो है गुणसूत्र होता है, और दो जो गुणसूत्र होता है वो क्या होता है, तो सेक्स गुणसूत्र होता है, जिसे जो है एक्स वाई कहा जाता है। इतने बात जो है आपको जो है गुणसूत्र से संबंधित जो है याद रखना है। अब देखिए तेरह नंबर का Question है, नाभिक के अलावा कोशिका के किस कोशिकांग में डीएनए होता है? बोल रहा है कि नाभिक के अलावा बात कर रहा है कि कोशिका के किस कोशिकांग में जो डीएनए होता है, तो किस में होता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया में जो है कोशिका का डीएनए होता है। तो किसमें होता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया के कोशिकांग में जो है डीएनए होता है, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। अब देखिए चौदह नंबर का Question है, जैव कोशिका का कौन सा भाग जो पावर हाउस कहलाता है? तो कौन से भाग को कहा जाता है? अभी थोड़ा देर हम पहले बताए थे कि इसे जो है ऊर्जा गृह भी कहा जाता है।
तो उसी का इंग्लिश नाम क्या दे दिया है, तो पावर हाउस दे दिया है। तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, माइटोकॉन्ड्रिया को जो है पावर हाउस के नाम से जो है जाना जाता है। वहीं पर अगर बात कर दे कि श्वसन की क्रिया जो है कहाँ संपन्न होती है, तो देखिए श्वसन की क्रिया जो है प्रत्येक जीवित कोशिका द्रव और माइटोकॉन्ड्रिया में ही संपन्न होती है। और माइटोकॉन्ड्रिया को भी जो है क्या कहा जाता है, तो कोशिका का श्वसन नांग या पावर हाउस कहा जाता है। तो इतना चीज़ जो है आपको जो याद रखना है। अब देखिए पंद्रह नंबर का Question है, जंतु कोशिका में निम्न में से क्या अनुपस्थित हो रहा है, तो बोल रहा है कि जंतु कोशिका में क्या जो है नहीं रहता है, तो क्या नहीं रहता है, तो सेल्यूलोज की कोशिका भित्ति जो है नहीं रहती है। अगर बात करें पादप कोशिका की, तो देखिए पादप कोशिका के बाहरी आवरण को ही जो है कोशिका भित्ति कहा जाता है, Cell वॉल कहा जाता है। अगर बात करें कि जंतु कोशिका में, तो देखिए जंतु कोशिका में जो है कोशिका भित्ति जो है रहती ही नहीं है। क्या नहीं रहती है, तो कोशिका भित्ति जो है जंतु कोशिका में नहीं रहती है। ये सोलह नंबर का Question है, प्रोटीन संश्लेषण में निम्न कोशिकाओं में किन की भूमिका जो सबसे अधिक महत्वपूर्ण है, बोले किसकी भूमिका सबसे अधिक महत्वपूर्ण है, इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा अंतःद्रव्यी जालिका, उसकी जो है भूमिका जो है सबसे महत्वपूर्ण है। अब देखिए सत्रहवां Question है, पादप कोशिका जंतु कोशिका से किस प्रकार जो है भिन्न होती है, तो किस प्रकार भिन्न होती है, तो देखिए इसमें जो है कोशिका भित्ति जो है रहती है, जबकि जंतु कोशिका में क्या होता है, तो कोशिका भित्ति जो है नहीं रहती है, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा कोशिका भित्ति। अब देखिए अठारहवां Question है, प्लाज्मा झिल्ली बनी होती है, बोल रहा है कि किससे प्लाज्मा झिल्ली बनती है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा प्रोटीन और लिपिड दोनों से बनती है, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा डी हो जाएगा एक से ज़्यादा। उन्नीस नंबर का Question है, मानव शरीर के किस अंग में लसिका कोशिकाएं बनती है, तो किस अंग में बनती है, तो तिल्ली अंग में जो है बनती है। क्यों? क्योंकि देखिए लसिका कोशिका निर्माण जो होता है वह होता है लसिका ग्रंथि में और तिल्ली में और थाइमस ग्रंथि, और इसके अलावा जो अस्थि मज्जा के द्वारा जो है इसका जो है निर्माण होता है, इसलिए। अब बीस नंबर का Question है, हमारे तंत्र में अधिकतर एटीपी अणुओं का उत्पन्न करने वाला पद है, बोल रहा है कि कौन है जो एटीपी अणु को जो है उत्पन्न करता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा क्रेब्स चक्र। अगर बात करें क्रेब चक्र की, तो देखिए यह जो चक्र है कोशिका के जो है कहाँ पर संपन्न होता है, तो ये माइटोकॉन्ड्रिया में जो संपन्न होता है। और Question अगर पूछे इस चक्र की खोज कब हुई थी, तो आपको आंसर क्या देना है, उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में जो इस चक्र की जो है खोज हुई थी। अब इक्कीस नंबर का Question है, वर्तमान आनुवांशिक विज्ञान का जनक कौन है, तो कौन है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा ग्रेगर जॉन मेंडल, क्योंकि इन्होंने ही न तो आनुवांशिकता की खोज की थी, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो ए हो जाएगा ग्रेगर जॉन मेंडल, और इसलिए इसे जो है विज्ञान का जनक के भी नाम से जाना जाता है। अब बाईस नंबर का Question है, मेंडल ने अपने चिर प्रतिष्ठित वंशागति नियमों को प्रतिपादित करने में जिस जीवधारी का उपयोग किया था वह कौन सा जीवधारी था, बोल रहे किस जीव जीवधारी पर जो है उन्होंने जो है प्रतिपादित किया था, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, गार्डन पी, यानी मटर पर जो है उन्होंने जो है मेंडल ने जो है अपना जो है वंशागत नियमों को जो है प्रतिपादन किया था, मटर। अगर बात कर दें कि अनुवांशिकता क्या है, तो देखिए यह जो एक प्रक्रिया है, कौन सी प्रक्रिया है, तो लक्षणों के एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में ट्रांसफर होने की, या कहें तो प्रसारित होने की। अब तेईसवां नंबर को Question है, मेंडल के आनुवांशिकता का सिद्धांत किस पर आधारित है? तो किस पर आधारित है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा, लैंगिक जनन पर जो आधारित है। अब देखिए चौबीसवां नंबर का Question है, जीवों में अनुवांशिक लक्षण जो है संतान में ले जाए जाते हैं किसके द्वारा? तो किसके द्वारा ले जाया जाता है? तो क्रोमोजोम के द्वारा ले जाया जाता है, गुणसूत्र के द्वारा ले जाता है। तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा, क्रोमोजोम के द्वारा। और अगर बात करें कि यह क्रोमोजोम जो किसके द्वारा बने होते हैं, तो देखिए ये जो है न्यूक्लियो प्रोटीन के द्वारा बने होते हैं। किसके द्वारा? न्यूक्लियो प्रोटीन के द्वारा जो है बने होते हैं। अगर इसकी खोज की बात करें तो इसकी खोज जो है किसने की थी? तो इसकी खोज जो है वाल्डेयर ने की थी। और कब की थी? तो अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी में। अब देखिए पच्चीस नंबर का Question है, जीन है, बोल रहा है कि जीन क्या है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? जीन जो है डीएनए का एक जो है एक भाग है। अगर बात करें कि एक जीन के डीएनए में कितने जो है जोड़ी जो है न्यूक्लियोइड अणु होते हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो एक जीन के डीएनए अणु में जो है पाँच हज़ार से जो है एक लाख के आसपास जो है जीन के न्यूक्लियोइड जो है अणु होते हैं। अब छब्बीस नंबर का Question है, प्लवमान जीन के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो बारबारा मैक्लिंटॉक ने। इसके लिए उन्हें जो है उन्नीस सौ तिरासी में जो नोबेल पुरस्कार से जो है सम्मानित भी किया गया था। और अगर बात करें कि यह जो है अनुवांशिकता का जो परिवर्तन जो है इन्होंने किस चीज़ पर चीज़ पर किया था, तो देखिए यह जो मक्का के पौधे पर जो है उन्होंने जो है यह अध्ययन किया था। हम देखिए सत्ताईस नंबर का Question है, डीएनए में मौजूद शर्करा होती है, मतलब बोले डीएनए में कौन सी शर्करा मौजूद होती है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा डीऑक्सीराइबोस एसिड, और इसे ही जो है डीएनए कहा जाता है। और अगर बात करें कि यह मुख्यतः कहाँ पर होता है, तो यह जो है मुख्यतः कहाँ होता है, तो केंद्रक में होता है। अट्ठाईसवां Question है, राइबोजाइम्स होते हैं, बोल रहा है कि राइबोजाइम्स जो है क्या होते हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? आरएनए को ही जो है राइबोजाइम्स कहा जाता है, और डीएनए को क्या कहा जाता है? डीऑक्सीराइबोस कहा जाता है। तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो बी हो जाएगा आरएनए। उनतीस नंबर का Question है, डीएनए की द्विकुंडलिनी संरचना किसके द्वारा की गई थी? तो किसके द्वारा की गई थी? तो ये तो हम बताए हुए थे, तो इसका आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा वाटसन तथा क्रिक। ये जो हम फर्स्ट में ही जो है बताए हुए थे। तीस नंबर का Question है, डीएनए में उपलब्ध कौन सा यौगिक अमीनो अम्ल नहीं बनाता है? तो कौन सा यौगिक नहीं बनाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा टायरोसिन। कौन? तो टायरोसिन। इकतीस नंबर का Question है, निम्नलिखित में से सबसे छोटी कोशिका है, बोल रहा है कि कौन इसमें जो है सबसे छोटी की कोशिका है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा ए हो जाएगा, माइक्रोप्लाज्म जो है सबसे जो है छोटी कोशिका है। अब देखिए बत्तीस नंबर का Question है कि कोशिकीय व आणविक जीव विज्ञान केंद्र कहाँ स्थित है? तो कहाँ पर यह स्थित है? तो यह हैदराबाद में स्थित है। तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा डी हो जाएगा, हैदराबाद हो जाएगा। अब देखिए तैंतीसवां नंबर का Question है, गुणसूत्र शब्द किसने जो है प्रदान किया था? तो किसने प्रदान किया था? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, वाल्डेयर ने जो है गुणसूत्र शब्द का जो है प्रयोग किया था। चौंतीस नंबर का Question है, Cell नाम जो है किस जीव वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम दिया था? तो किसने दिया था? तो इसका आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा, Robert हुक ने दिया था। कब दिया था? तो सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में जो है दिया था।
अब पैंतीसवां Question है, पादप कोशिकाओं का सबसे बाहरी आवरण क्या कहलाता है? पादप कोशिका को सबसे बाहरी आवरण क्या कहलाता है? हम बताए हुए थे कि यह जो कोशिका भित्ति कहलाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा, कोशिका भित्ति। अब छत्तीस नंबर का Question है, गोल्जी काय का प्रमुख कार्य है। बोल रहे हैं कि गोल्जी काय का जो है क्या कार्य है, तो, तो इसका आंसर हो जाएगा डी हो, हो जाएगा, गोल्जी काय का प्रमुख कार्य जो है स्रावी है। अब देखिए सैंतीस नंबर का Question है, जीव द्रव शब्द का प्रयोग जो है सर्वप्रथम जो है किसने किया था? तो किसने किया था? तो यह जो पुरकिंजे ने कहा था। किसने? तो पुरकिंजे ने इस शब्द का जो प्रयोग किया था। तो जितने भी Question थे आपको Cell यानी कोशिका से संबंधित सारे को जो इसमें जो एक्सप्लेन कर दिए। तो आज के लिए बस इतना ही, चलते हैं, फिर मिलेंगे नेक्स्ट डेज में। Good night, take care.